तू खोल दे पंक तेरे अभी तो आस्मान बाखी है। अलपसंख्यक कल्यान के पद पर भोपाल मध्यप्रदेश में कारे रथे। कविताओं का सतत प्रकाशन और प्रसारण भी सर ने किया है। और विध्यारतियों को मोटिवेट करने के लिए कई स्पीच और मोटिवेशनल वीडियो भी बनाए है। सर ने अभी तक छे सही योगी तता व्यक्तिगत काव्य संकलोनों का संपादन किया है। के नाम हैं मंजुशा, अनुबुती, धर्तिका, मदुसंचय, हंस उडगया, गोरव और प्रदिविका। अब मैं सर को इन्वाइट करना चाहती हूँ, सर आप फ्यू वर्ट्स पता बोले। निकिता जी आज सबसे पहले तो मैं आपका बहुत शुक्र गुजार हूँ, आभारी हूँ कि आपने मुझे आफसर दिया। मैं मुलता है प्रशाचनिक सेवा में हूँ, बावजूत चूंकि शिक्षकी सेवा से मैंने अपना कारिप्रारम किया था तो मैं बच्चों से बहुत लगाव महसूस करता हूँ और आज का जो दोर है इस दोर में बच्चों के सामने जो प्रशनिक उभर कर आते हैं करियर ऑप्शन्स के बारे में कि हम क्या करें एक प्रशनिचन उनके सामने लग जाता है तो जैसा कि अभी आपने कहा उड़ान पंक होने से कुछ नहीं होता होंसलों से उड़ान होती है और मंजिल सरफ उने मिलती है जिनके सपनों में जाना होती है तो मैं बच्चों सामें सा कहता हूँ कि सपने वे नहीं जो हमें नीन में आए बलकि सपने तो वो होते हैं जिनके कारण हमें नीन ना है यस सर बिलकुर सही बात है तो बस मेरी हमें सा यही कोशिश होती है कि बच्चों को सही दिशा दे सकें, जिससे कि वो जिसलिये बने हैं, हर व्यक्ति अद्विती होता है, इश्वर ने हमें एक प्रयोजन के लिए भेजा हुआ है, बट यही होता है कि हम अपनी अंतर निहित छमताओं को पहचानें, और उस अंतर निहित छमता के अनुस्वार उस कर सकें और किस दिशा में वो जा सकें, तो जैसे कि आप लोग उडान का मेनिंग तो समय जी गए हैं, इसका मतलब है कि हमारा आज का टॉक शो आपके मन के सारे कंफ्यूजन, आपकी करियर ओप्शन्स, आप किस फिल्ड में जाना चाहते हैं, आप कौन सी इंटरंस दे सकते हैं, आपकी कुन सी स्कीम से, और बहुत सारी बातों को लिये वे हैं, तो हमारे साथ बने रहे हैं, सर स्टार्ट करू में जा सकते हैं, बहुत अच्छा प्रशन आपका है, सबसे पहले प्रशन के अगर हम बात करें, आज का जो दौर है, उसमें यदि बच्चे टार्गेट और एजुकेशन की दिसा में बढ़ेंगे, तो वो जल्दी लक्ष को प्राप्त कर सकते हैं, यहां हम दो श्रेणियों में बात कर सकते हैं, एक होता है कि आफटर 12 क्या-क्या पॉसिबिल्टीज है, और आफटर ग्वेजुएशन क्या-क्या सम्भावनाई हैं, क्या होता है कि यदि बच्चे की अभीरूची थोड़ी देर के लिए मान लें कि उसमें प्रबंध की छमता अच्छी है, प्रशाशनिक दक्षताएं हैं, लीडर्शिप क्वालिटी है, तो ऐसी स्थिति में बच्चा प्रशाशनिक सेवा में भी जा सकता है, यहां है, यदि उसमें मैन प्रबंध की छमताओं में MBA कर सकता है, और उसके अधार पर किसी भी कंपनीज में या किसी शाश्की उप्रम में भी वो अपनी प्रबंधन छमता का सही उपयोग कर सकता है, तो इस अधार पर हम देखते हैं, कि बच्चों के लिए आफ्टर ग्यूशन बहुत सारी opportunities हैं, औ बहुत अच्छे से आपने बताया, परस्क्वेशन में आपने बहुत से चीजों की हिंट भी देदी, जो हम आगे डिसकूस करने वाले हैं, सर अब मुविंग टूवर्ड्स तो सर आप बताये कि आफ्टर ट्वेल्थ चाहे बच्चे का साइंस पेक्राउंड हो, कॉमर्स हो चाहिए, क्रिश्टल क्लियर, यदि लक्ष सही है, मंजिल तय है, तो रास्ते अपने आप बन जाएंगे, तो हम जब बात आपने भी मुझसे कहा, कि आफ्टर ट्वेल्थ क्या-क्या संभावना हैं, तो यदि उसका टार्गेट क्या है, उस टार्गेट के अकॉर्डिंग वो 12 के बाद कौन-कौन से कॉर्स कर सकता है, कौन-कौन सी प्रतियोगी परिक्षाओं की तयारी कर सकता है, कि इस दिशा में वो जा सकता है, ठीक है, अब दिसे इमाल लीजिए, उसका PCM background है, Science background है, Maths का, Physics, Chemistry, Maths है, तो उसके लिए एक बहुत अच्छी संभावना Engineering field में हो तो आपने देखा होगा, जैसे J.E. की exam होती है, Joint Interns Examination, दो चरण होते हैं उसके, एक मेंस होता है, एक एडवांस होता है, यदि वो Engineering field में जाना चाहता है, B.E.B. Tech करना चाहता है, इसमें बहुत सारे अलग-अलग streams होती है, वो Computer Science में जा सकता है, Electronics and Communication में जा सकता है, Electrical field म there are so many fields are there in Engineering also, तो ऐसी स्थिति में उसको J.E. मेंस क्लियर करनी होगी है, यदि बच्चे में अच्छी संभा होना है, intelligent बच्चा है, तो वो J.E. Advanced के थूरू, National Institutes में, IIT में प्रवेश पा सकता है, तो इस प्रकार से, जब आपने कहा 12th के बाद, तो 12th के बाद Engineering एक बहुत सा फील्ड है, B.E. B.T.E.C. के लिए वो उस दिशा में प्रयास कर सकता है, यदि वो ही Science में Biology Group को बिलॉंग करता है, उसके पास में Physics, Chemistry, Biology उसना उप्ट किया है, तो ऐसी स्थिति में भी बहुत सारी Medical Fields उसके लिए खुली हुए है, नीट के माध्यम से, ठीक है, आप देख उसके बाद भी ऐसा है, यह केवल MBBS है, आप BDS में जा सकते हैं, डेंटल सर्विसेज हैं आपके पास में, नीट के माध्यम से ही BHMS, Homeopathic and Modern Surgery, BUMS है, यूनानी चिकित्सा पद्धती है, ठीक है ना, इसी प्रकार से Paramedical के बहुत सारे Courses हैं, जिन में आजकल हम यह देखते ह हैं कि Job Oriented, हर बच्चा यह चाहता है कि मैं यदि कोई कोर्स कर रहा हूँ, तो उस कोर्स के बाद मेरी Job Security कितनी है, सबसे बत, तो Job Surety के लिए वो Paramedical Courses भी कर सकता है, परामेडिकल कोर्स में आज बहुत सारे, जैसे अगर मानलो सामान ने, अगर हम एक बच्चे का इसतर हम में लगता है कि मध्यम उसका Education Qualification है, तो इसी स्थिति में वो जो है, DMLT कर सकता है, Medical Lab Technician के लिए, Graduation कर सकता है, BMLT कर सकता है, Master हो जाता है, इसी प्रकार से अगर वो, मानलीजे, Ophthalmik में जा सकता है, Paramedical के Courses है, आप देखेंगे, Physiotherapy बहुत अच्छा है, तो ऐसे बहुत सारी संभावनाय Biology Group के साथ भी जुड़ी है, हमने बात किये भी, कि Maths संकाय का है, उसके पास Engineering की, ना कि भी Engineering, बल्कि उसके सांसां, वो, Banking Sectors में भी जा सकता है, Maths Group होता है, चुकि जो भी competitive exams होती है, Maths Reasoning उसका एक Part होता है, तो उसके लिए सभी संभावनाय खुली होई ह है ना 12th के बाद में, वो Banking Sectors में भी जा सकता है, और दूसरे Sectors में भी जा सकता है, Railway, SSC, अपनी अपनी exams कराते हैं, उनको qualify कर सकता है, ठीक है, आर्ट्स की बात करेंगे हम अगर, तो आर्ट्स में जैसे मैंने आभी है आपको बताया, सिविल सेवाओं के सेथ में बहुत पी PSC, इसी प्रकार से अन्य राज्जी भी अपनी PSC कराते हैं, और राज्जी सेवा के अलावा, अगर हम केंदरी सेवाओं की बात करें, भारत सरकार की, यू PSC के माध्यम से, आप IAS के लिए चायनित, IRS के लिए चायनित हो सकते हैं, तो उस दिशा में बच्चा तयारी, क तो ही आप अच्छा भवन बना सकते हैं, ठीके न, तो यहाँ पर आफ्टर 12 जो है कला संकाय का विद्धार थी है, तो उसके लिए सिविल सेवाओं खुली है, कला संकाय में हैं, तो उसके पास बैंकिंग की जैसे में ने कहा आपको, पहले BSR भी हुआ करती थी, बैंकिंग लिए एकजाम लेता है, आइभी पीएस के मांद दें से पी ओ की एकजाम होती है, परिविक छादी न अधिकारी, तो उसकी ग्रेजिएशन के बाद होती है, तो उसका भी एक निर्धारी सलेवास होता है, उसमें इंग्लीश आती है, अपकी मैट्स होता है, रिसनिंग होती पूछे जाते हैं और जो समसामाई घटना है ये सारी चीज़ें उसमें पूछी जाती है तो इस प्रकार से आर्ट्स के लिए भी इसकोप है अगर कॉमर्स की बात करें तो CACS के लिए उसके संभावना है बैंकिंग सेक्टर आलसो उसके लिए खुला हुआ है अवलेबल है तो इस प्रकार से बहुत और अगर वो कॉमर्स अंकाय का है तो वो BBA कर सकता है आफ्टर देन MBA कर सकता है तो management के छेतर में आजकल बड़ी-बड़ी companies हमारे बीच है multinational companies है अच्छे-च्छे opportunities उसको मिलती है तो यह है कि हम 12 के बाद जिस stream के हैं उस stream में specialization कर एंड देन हम अपना targets पहले सबसे पहले है कि we have to set our target है अगर हमारा target अच्छे तो हम उस दिशा में बढ़ पाएंगे उसी दिशा में तैयारी करेंगे जी सर आपने बहुत अच्छे से cover करा सारी मनदब आपने arts को cover करा commerce को cover किया maths को biological को एंड उसमें भी multiple choice आपने बताई multiple options बताईजी ने बच्चे opt कर सकते हैं सर जो मेरा next question है वो civil service पर ही बहुत अच्छा प्रशन आपने किया दिखिए civil service का एक बहुत विस्तरत कारिचेतर है ठीक है civil service में मैं पहले तो यह बता दूँगा बताना चाहूंगा बच्चों के लिए खास करके कि आज अगर हम पूरे प्रशाशन के सिनारियों को देखते हैं आप जब भी सरकार से आपकी कोई भी आभशकता हैं होती है आप collect rate में जाते हैं तहसील का रेले में जाते हैं अगर आपको वाहन का पंजयन कराना तो आप RTO जाते हैं आपको भूमीना मंतरन कराना तो आप तहसिलार के पास जाते हैं पटवारी के पास यह सब civil सेवाओं के अंतरगत आती है ठीक है तो इसमें क्या होता है कि राज्य सेवा और क इच्छा आयोजित होती है तो जो हमारा लोक से वायोग है वो क्या करता है कि विभिन्य विभाग होते हैं जैसे मत्वदेश आशन के महत्पूर्ण 51 विभाग है हर विभाग के जो राजपत्रित अधिकारी होते हैं जिला अधिकारी होते हैं या तैसिल लेवल के अधिकारी ह आधिकारियों के पदों को फूछ रहे कि कितने कितने पद कहां कहां रिखते हैं उसके अधार पर पीसे अपनी विक्गयापती जारी करती है ठीक है जैसे में थोड़ी देर के लिए अगर प्रमुख पदों की बात करूं ठीक है तो डिप्टी कलेक्टर का एक पद होता है तेहसिलदार के लिए नायप तेहसिलदार के पद उसमें होते हैं, आर्टीओ के लिए होते हैं, जो लोग परिवहन अधिकारी हुमारा होता है, इस प्रकार से विभिन विभाग होते हैं, उनके अस्टें डारेक्टर्स के पद होते हैं, ऐसे करके काफी अलग-अलग पद होत उन पदों के जैसे मध्यप्रद्य सरकार ने मान लीजे उधारन के रूप में 2022-23 में विग्यप्ति जारी कि और उन्हों ने कहा किसाब हमारे पास में टोटल मिलाके 500 पद हैं तो वो क्या करते हैं 500 पदों के लिए विग्यापन जारी करेंगे ठीक है और जो विग्यापन जा होता है कि सबसे पहले प्रारंभिक परिक्षा होती है ठीक है उस प्रारंभिक परिक्षा में दो प्रशन पत्र होता है एक प्रशन पत्र सामान्य अध्यन का होता है और एक प्रशन पत्र होता है सी सेट जो लॉजिकल और रिजनिंग से रिलेटेड होता है जिसमें मैस और देखी जाती है, और जो संस्चान इध्यन का उता है, उस सम्झान इध्यन के पेपर में, अगर मैं बात करूं, तो सभी विषयों का जिस्ट होता है, मतलब उसमें ना केवल इतिहास के प्रशन पूछे जाते हैं बलकि राजनीती से संबंधेत, भूहोल से संबंधेत, समसामाईक संधर्वेत, विज्ञान से संबंधेत, ठीकि ना, ये सभी विश्यों को कवर करते हुए एक प्रशन पत्र तैयार किया जाता है, सो प्रशन होते सबसे महात् idols होते है आपकी reasoning क्योंकि आपको तोरित निर्चने लेना है, आपकी logical reasoning जतनी स्ट्रॉंग होगी, उतना ही आप एक सफल प्रशाष्निका दिकारी सद्ध हो सकते हैं, तो क्योंकि कई बार आपको तुरंत निर्चने लेने पड़ते हैं, line order की एस्थिति बन गई तो आप किस तरह से वहाँ पर परिस्थितियों को सम्हा लेंगे तो इसलिए दो प्रश्ण पत्रा भी देखा है हमने है ना ये प्रारंबिक परिक्षा होती है प्रारंबिक परिक्षा में मान लिजिए जितने भी बच्चे पार्टिसिपेट करते हैं मैंने अभी बताया था पंदरह गुना बच्चों का चैन होता है और फिर मेंस एक्जाम देते हैं सेकंड लेवल की एक्जाम होती है और फिर मेंस एक्जाम जब बच्चे क्वालिफाई करते हैं तो जितने पद होते हैं उनका तीन गुना, जैसे 15 गुना बच्चों का चाहन हुआ मेंस के लिए, ठीके, मान दीजे मैंने अभी एक ग्जामपल बताया आपको कि अगर 100 पद निकले हैं तो 1500 बच्चे हैं, ठीके, मेंस की एक्जाम होने के बाद, ठीके, फिर उनका चाहन, य ठीके, एक प्रशनपत्र जो होता है, वो होता है, हिंदी का, भाषा का होता है, जैसे हम मद्रदेश में हिंदी ले लिया, अन्यराज्य अपनी, यह हमारे पास दूसरे अप्शन्स भी खुले होते हैं, कि हम कोई भाषा ले सकते हैं, ठीके, और एक निबंध का होता है, ऐस इंटर्व्यू में बच्चों का जो भी जितने चैन होने के बाद में जितने पद होते हैं उतने बच्चों का चैन हो जाता अंतिम रूप से यह त्रेस्तर ही परिक्षा है तो इस प्रकार से यह हमारी राज्य सेवा परिक्षा होती है ऐसा ही सिविल सेवा परिक्षा है UPSC ठ तीन चरण प्रार्णभीक परिक्षा मुख्य परिक्षा और इंटर्व्यू इसमें प्रार्णभीक परिक्षा में वही दो प्रश्न पत्र हैं लेकिन मुख्य परिक्षा में दस प्रश्न पत्र होते हैं वहां पर अच्छा हां दस होते हैं और उसमें क्या होता है में दो कोई जो जुद को आपशनल सब्जेक्ट चूस करना पड़ता है, ठीके वो यू दो आपशनल सब्जेक्ट होते हैं उनके दो दो पेपर होते हैं, वर्स स् costly टो चार ह pseudo होते हैं, ऑच्छय को सामान नियर्जय को होते हैं जिपन्द को होता है इंगलिश को होता है इसे करकर तोटल दस प्रशन उपतर होता है, उनको qualify करने के बाद फिर interview and then final selection होता है, तो एक बहुत अच्छी सेवा है, यदि बच्चे उस दिशा में जाना चाहते हैं, तो उनको सबसे पहली चीज होती है, कि वो अपना जो है general knowledge update रखे, साथ साथ उनका maths reasoning strong हो, और सबसे महत्पून चीज होत प्रशन है उनके लिए, लास्टली तो interview में यही देखा जाता होगा, communication and presentation, इंटर्वियम क्या है, वो ज्यान की परिक्षा ले चुके होते हैं आपकी प्रारंभिक और बुक्खी परिक्षा में, आप वो केवल व्यक्तित्व का अकलन करते हैं, कि यदि आपको as a administrator हमने कहीं बेठाया है, किसी पदपर बेठाया है, तो महां आप सेवाओं को अंतिम व्यक्तित किस तरह से पोचा सकते हैं, कैसे आप विपरित परिस्थितियों का सामना कर पाएंगे, क्या आपकी abilities हैं, यह सब चीज़े उसमें देखी जाती है, जी सर, आपने बहुत अच्छे से जाया, I think this अभी को clear होगा, clear हुआ होगा, जिन जिन बच्चों ने मुझे personally आके बोला था कि मां गे question करना, तो question होगा है, I hope कि आपका answer भी आपको मिला होगा, अब हम चलते हैं, next question की ओर, sir, मध्यप्रधिश शासन की students के लिए, कौन-कौन सी exam से, और वो उसकी benefits कैसे ले सक सकते हैं, जिए, कौन-कौन सी schemes है, scholarship के लिए, yes, schemes, दिए, क्या होता है, कि शासन की बहुत सारी और बहुत लोग कल्यानकारी schemes हैं, पर उन schemes की जानकारी के अभाव में बच्चे लाव नहीं ले पाते हैं, अगर बच्चों के लिए मैं बात करूँ, scholarship की बहुत बहुतर schemes है, अभी हम बात कर रहा थे, कि after 12th अगर बच्चे PCM group का है, और उसका engineering में selection होता है, आप जानते हैं, कास्किली पढ़ाई है, बहुत नहीं है, तो ऐसी स्थिति में, अगर किसी बच्चे ने JEE के through engineering में admission दिया है, और यदि उसका 1.5 लाख तक भी rank बनती है, 1.5 लाख, तो मं अधि-प्रदेश शरकार ऐसे बच्चों को, यदि वह पिछा वर्ग का है, या अनुसरी जाती-जाती का है, तो उसकी पूरी फीस, इवन private colleges की, वो reimburse करती है, उसको scholarship के रूप में मिलती है, पूरी complete fees, इवन आपकी अगर 1.5 लाख रुपे भी है, तो पूरी फीस दी जाए इना, IIT है, या अन्य कोई भी इस तरह के NITs हैं, उसमें प्रवेश लेते हैं, तो भी उसमें पूरी फीस, इतने बड़े लेवल की, लेवल की, complete fees आपको reimburse होती है, ठीक है, साथ ही साथ, ये नकेवल आरक्षित वर्ग के लिए, मैं बताया आपको अभी S.C.H.T.O.C. के ल जनरल वर्ग के, उनके लिए भी opportunities हैं, बिलकुल, पर जानकारी नहीं होती है, मुख्यमंत्री मैधावी योजना है, मुख्यमंत्री मैधावी योजना में, अगर आपका 12 में 75% है, MP Board में, या CBAC में 85% है, और उस अधिक है, तो ऐसी इस इस्तिती में, मध्रुदेश शाषन उन बच्चों को मेधावी योजना के अंतरवत, फीस का प्रतिभुकतान करती है, अच्छा, मैं अभी आपको बता रहा था, कि जिनकी 1.5 लाग तक है, महां तक तो ठीक था, यदि 1.5 लाग से बाहर भी है, मानली 2 लाग है, तब भी उनको फीस मिलती है, परन्तु उनको ग आपने अधी MBBS में चैन होता है, अगर सबसे ज़्यादा महेंगी पढ़ाई है, तो आज की दर्शा में MBBS है, एक नॉर्मल कॉलेज की फीस मैंने जो निकाला है पूरा मद्वदेश में, आठ लाग से लेके 12 लाग तक MBBS की फीस है, तो MBBS में वे बच्चे जिन्होंने MBBS मे प्रवेश लिया है, इवन प्राइवेट कॉलेजेज में, गवर्मेंट का तो पूरा बुक्तान करती ही है सरकार, किसी भी विशे में, लेकिन प्राइवेट में भी ये दिया, अपका MBBS में चैन होता है, और उसके आपके आठ रहा है, दस लाग या बारा लाग फीस लगती और वो अनुबंध होता है, उनका बॉंड भराता है, उस बॉंड में ये बच्चा कहता है, कि मेरा जब कॉर्स पूरा हो जाएगा, तो उसके बाद 5 साल तक मैं ग्रामिंट छेतर में सेवा दूँगा, बॉंड भरना पड़ता है, यदि वो 5 साल तक सेवा नहीं देता है, तो फिर उसको शाल पातरता नहीं होती, उसको 5 साल तक ग्रामिंट छेतर में सेवा देने का 25 लाख रुपे मुल्ली का बाउंड भरना पड़ता है, अरथार यदि आपने 5 साल तक ग्रामिंट छेतर में सेवा नहीं दी, तो 25 लाख रुपे शाशन को जमा करने पड़ेंगा और यदि आप ये bond का पालन करते हैं, तो आपको पूरी फीस का प्रतिभुकतान सरकार करती है, ठीक है, बीडियेस में भी लगभग एकलाफ रुपे हम फीस दे रहे हैं, स्कॉलर्शिप के रूप में दे रहे हैं, अन्य कोर्सेज भी है, उन कोर्सेज में भी जो प्लस कॉलेज की पीएजडी तक की जितनी भी कॉर्सेज होते हैं, सारे कोर्सेज के लिए स्कॉलर्शिप मदबदेश तरकार देती हैं, है ना, सर इन चीजों के रिए थे तो बच्चे अबयर ही नहीं होते हैं, जो आपने बता है यह नहीं पता होता है बतों को सर, सर तो ये डीटेल अगर वो चाहें तो जैसे कि आपने बता लेकिन इनकी स्टेप्स कहां से फॉर्म बढ़ते हैं वो किसे पढ़ा कर सकते हैं बहुत अच्छा प्रशन आपका है तीक ये क्या हो रहा है आज का बच्चा बहुत टेक्नो फ्रेंडली है ठीक है न और चाब हमार अच्छे प्लेटफॉर्म से हैं उनको सर्च करें मदब्रदेश सरकार जैसे मान लीजी अगर अनुसुचे जाती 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 का विद्यार्थी है तो SCST डिपार्टमेंट का अपना एक पोर्टल है स्कॉलर्शिप का ओबीसी का अपना पोर्टल है पिश्रावर्द का ठीक है ठीक है वो सारी आजाएगी चाहे वो आपके SCST के लिए हो चाहे ओबीसी के लिए हो चाहे वो मैधावी योजना मैने सामान ने बरगी के लिए भी आपको बताया था कि जो प्रतिभाशाली बच्चे हैं जिनका सामान MPPS सारी मध्यप्रदेश बोर्ड में 75% साधिक है और CBSE में 85% साधिक है तो ऐसे बच्चों को स्कॉलर्शिप मैधावी योजना के लिए तो उनको मिलती है न केवल यह है बहुत सारी स्कीम्स हैं सिंगल पेरेंट जैसे मानलो कोई है उनकी केवल एक बच्ची है तो ऐसी बच्चीयों को भी मिलती है स्कॉलर्शिप सरकार देती ऐसे ही यदि कोई शहर के छेतर में शहरी छेतर में टॉपर रहती है तो उसको बच्चे को जो है प्रतिभा किरन योजना है उसके अंतरगत लाब मिलता है यह उसमें 10,000 पर प्रतिवर्श के दर से उसको पेसा मिल रहा है लेकिन जिससे वो अपने दूसरे कर्चे जो है समा आपने इस स्कीम बताई है आपने जो स्कॉलर्शिप 2.0 बताया यहां पर सारी टाइप की स्कीम्स हैं वो सारी इसी पोर्टल पर एक ही जगे मिल जाएगी आपको ठीके तीनो चारों व्यभागों की अच्छा एक चीज और बताना चाहूंगा मैं न केवल मद्ब्रदेश स सरकार भी वह सारी स्कीम्स लांच की हुई है ठीक है उसके लिए उनका एक नेशनल स्कॉलर्शिप पोर्टल है उस नेशनल स्कॉलर्शिप पोर्टल पर भी आप अगर सर्च करेंगे तो भारत सरकार द्वारा दी जाने वाली स्कॉलर्शिप की आपको पूरी डिटेल मिल जैसे अभी मैं अगर बताओं तो भारत सरकार especially minorities के लिए भी कुछ schemes लोगे, minority अलप संख्यक वर्ग, अलप संख्यक में कौनकर से होता है, एक थोड़ा समय जानकर ही दे दूँ आपको, छे समुदाये हैं, मुस्लिम, जेन, बोध, सिख, इसाई और पार्सी, ये जो छे मुस्लिम है, जेन भी है, बोध भी है, सिख भी है, इसाई भी है, तो ये सभी जो communities हैं, इनके लिए भी scholarship की scheme से, प्रथक से, जो government आप इंडिया देती है, ठीक है, उसमें, जैसे अभी मैंने बताया, आपको minorities के लिए pre-metric scholarship है, post-metric scholarship है, और एक merit का means है, तीन scholars, अभी उसके यदि minority work का है, तो इस समय portal खुला हुआ है, 30 September उसकी last date है, तब तक, है न, तो उसमें वो यदि चाहें, तो बिल्कुल आविदन करें, और उसको government of India scholarship देगी, इसमें percentage का कुछ, इसमें percentage, 50% का रहता है भारस सरकार के हैं, और state government में कोई percentage का बार नहीं है, अच्छा, एक ची तरफ से बहुत सारी योजना है, एक योजना इसी से चुके scholarship से related है, और वो है विदेश अध्यान चात्रवर्ति है, हाँ, वो बहुत important है, मैं इसलिए इस चीज को बताना जाहूंगा, कि आज विदेशों में सिख्छा बहुत महंगी हो गई है, ठीके न, आप यदि मास्ट करते हैं, मानलीजी आपने यहां से यूजी किया है, ठीके ग्रेजुएशन किया है, और आप मास्टर्स के लिए विदेश जाना चाहते हैं, आप अमेरिका जाना चाहते हैं, यूके जाना चाहते हैं, आउस्ट्रिलिया जाना चाहते हैं, कनाडा जाना चाहते हैं, और वहा वहाँ पढ़ने के लिए tuition fees बलकि आने जाने का airfare वहाँ रहने के लिए आपको पूरा खर्च ठीक है आपका बीमा होता है वो पूरा खर्च living expenses सब कुछ आपको पूरा government दे रही है ठीक है ना तो इसमें क्या होता है कि मद्वर्देश सरकार में जैसे OBC भागे है तो हम पिछ के मान से इसी प्रकार अनुसुची जाती जन जाती भी वच्चों को चाहिन करती है और उनको विदेश अध्यन के लिए देती है सामान्य वर्ग के लिए भी उच्य सिक्षा भागे higher education department वो scholarship देता है और मैंने अभी बताया हर वर्ग cover है ना केवल अरक्षित वर्ग बलकि सा आथी साथ भारस सरकार जो है वो पड़े पड़ो परदेश के नाम से एक स्कीम चलाती है उसमें यह संख्या को वर्ग का कोई वेकती है तो उसको भारस सरकार देती है पड़ो परदेश आप जो है national scholarship portal पर जा सकते हैं या www.minorityaffairs.com ठीक है इस साइट पर जाएंगे आप भ सर्त ही scholarship के लिए कोई एक एज लिमिट भी है क्या मतलब जैसे कि कोई पड़ चुका है UG हो गया PG हो गया अब यदी वो कुछ मालो PhD करना चाहता है थोड़े टाइम बात तो वो अवेल कर सकता है क्या या या फिर वो एज लिमिट को क्रॉस कर गया तो वही मैं आपको है यह तक 35 वर्स तक आप जो है किसी भी प्रकार की scholarship के लिए पात्र होते हैं तो उसमें normally graduation करता है बच्चा तो 25-26 साल तक वो कर लेता है complete फिर भी उन्होंने 10 साल का relaxation देते हुए 35 यह की है और कोई भी दो पाठिक्रम यदी वो करता है तो उनमें अधिकतम दो वर्स का गे इससे ज़्यादा गेप नहीं होना चाहिए यदि दो वर्स का गेप है तो उसको execute किया जा सकता है और उसको scholarship की पात्रता होती है जी सर आपने बहुत बताया इंपक्त मुझे भी scholarship के वारे में इतना नहीं पताता है कि इतनी इतनी टाइप्स की और भारत सरकार की तरफ से अलब अद्य प्रदिश सरकार की तरफ से अलब इतनी स्कॉलर्शिप से इसकिम्स अवेलबल है और आपने उनके पॉर्डल के नहीं बे बताएं मैं भी इना सर्च करूंगी सर और बच्चों को इसके लिए अवेर करने की कोशिश करूंगी तो थैंक्यू सर इस क्योशन के अंसर के लिए अब नेक्स यदी हम बात करें सर तो प्रचा आफ्टर ग्रेजिएशन किया है उसने अब उसके मन में प्रशना आता है कि मुझे कोई सरकारी नोकरी मिल जाए या कोई प्राइबेट जॉब मिल जाए जॉब की तरह बोड़ रहे हैं लेकिन मदबदे सरकार ने एक प्रयास किया है मदबदे सरकार ये कहती है कि आप नोकरी लेने वाले नहीं नोकरी देने वाले बनो तो यदि आप में अंतरनीत चंताएं हैं तो बहुत अच्छी ऑपोर्चुनिटीज हैं आउसर बहुत सारे हैं बस सबसे बड़ी बात होती है कि आपको आउसरों को पहचानगा तो इसके लिए क्या है सरकार ने अभी बिभिन प्रकार की स्कीन स्वरोजगार की भी प्रारम की है जिसमें मुख्यमंत्री स्वरोजगार योजना होती है इसमें स्वरोजगार योजना के तहर उद्योग विभाग होता है वो जो है सॉफ्ट लोन उपलब्ध कराता है बच्चों को जो भी युवा है उनको कि इनकी सुथा उप्लत खर थे हैं साथी सांत अभी मदिप्रदेश युवा उद्यमी योजणा भी है एक स्टार्ट की गई है दो युव उद्यमी है उद्यम करना चाहते हैं यदि आप कोई काम करना चाहते हैं totally company downwards करना चाहते है को फेक्ट्री लगाना चाहते है कोई shop स्टार्ट करना चाहते हैं कोई मैनिफेक्ट्रिंग यूनिट स्टाप करना चाहते हैं वह डॉमेस्टिक छोटे से छोटी हो सकती है या कमर्शल बड़े लेवाल पर भी हो सकती है तो उन सब के लिए जो है जितना आपको आवश्यक्ता होगी 10 लाग तक कभी 20 लाग तक कभी जो है सरकार उपलब्द कराती है और बहुत ईजी लोन होता है इसमें मैं बच्चों से हमेसा यही कहूंगा कि आप किसी भी दलालों के चक्कर में ना पढ़ें क्योंकि एक होती है समस्या आप सीधे-सीधे विभाग में जाएं विभाग के साइट पर जाएं उनके गाइड जाएं तो आपको बिल्कुल सारी योजनाओं के जानकरी मिल जाएगी तो बिल्कुल आप कर सकते हैं वहतर भविश आपकी प्रतिक्षा कर रहा है इतनी सारी opportunities है तो बच्चों को अवेर होना चाहिए और इने जानना चाहिए ने यूज करना चाहिए आसर नेक्स्ट में आ आपने देखा होगा कि कुछ दिनों से थोड़ा विवादित भी रही है ना भारत सरकार ने ये कहा कि चार साल के टेनियोर के लिए रक्षा छेतर में ठीके बच्चों को डिपलॉय करना है दीके क्या होता है कि एक बहुत अच्छी opportunities है अगर आपने 12th किया है और इसके उपनी शुरू हो चुकी है जिसमें बच्चे बालक और बालिकाएं दोनों बहुत अच्छी उत्साह के साथ भाग ले रहे हैं तो उसमें आप चार वर्स तक महा पर सेवा देंगे तो आपको एक निश्यत मानदे सरकार देगी चार साल तक लगातार आपको मानदे मिलेगा और लास्ट में जब चार साल की सेवा आपकी पूरी हो जाएगी तो उसके बाद आपको लंसम एक अमाउंट मिलता है और जिससे कि आप अपना कोई भी दूसरा प्रेविजन शुरू कर सकते हैं और साथ ही साथ ऐसे जो बच्चे होंगे उनको विविन सेक्यूरिटी सर्व मिल रही है तो उसके पास में वो स्टेट के अन्नी सर्विसेज में भी दूफलाय हो सकते हैं और आप में बात बताईए कि यदि 17-18 साल का बच्चा प्रेविश ले देता है और मैं आपसे यह कहूं कि 17 साल के बच्चे ने भारत सरकार की इस स्कीम के अंतरगत सेवा ली और और वहां 20-23 साल का बच्चा यदि इस एना से बाहर रिटायर होके आ रहा है और उसके हात में एक साथ अमाउंट है तो वो अपने स्वयम के लिए कोई रोजगार इस्थापित कर सकता है उस पेसे से वो कोई अच्छा प्रेवजन शुरू कर सकता है वो अन्नी सेवाओं मे क्या कर सकते हैं आपने वो भी बच्चे को क्लियर कर दिया सर अब बच्चों के पॉंट आप यू से मैंने सारे क्योशन स्पूछ लिए कि कुंसी एक्जाम कुंसा करियर ऑप्शन इस्कॉलर्शिप फिर के से खुद को डिपेंडेंट पनाए तो वो सारे योजनाओं के बा हमने बच्चों के बाद की, युबाओं की बात की विष्यत रूफ से महिलाओं के इनाच यह भी आदूराय हैं है ना हमारी मात्र शक्ति है जए सही दिशा मिल जाती है तो बहुत सारी चीजें हैं जसे अपने महिलाओं के बाद की अलप संख्य वरगी की बच्चे महिलाओं चूकि मैं पिछड़ा वरग तथा अलप संख्य विभाग है उसमें स्टेंड डिरेक्टर हूँ, तो हमारे विभाग के माध्यम से जो महिलाओं हैं उनके लिए सेलफ है जिनसे वो छोटे छोटे अपने कुछ यह कर सकते हैं कि लगुद्यों कर सकती हैं, और सरकार उनको उसके लिए ग्रांट भी रेती है, साथ ही साथ उनमें लीडर्शिप क्वालिटी डेवलप करना है, दक्षता सम्मर्धन करना है, तिकि महिलाओं को यदि आत्मनिर्भर बना तो सबसे पहले उसमें नेतरत्व छम्ता का विकास करना होगा है, तो इसके लिए भारत सरकार की नई रोष्णी बहुत अच्छी योजना है, तो जो नई रोष्णी योजना है, उसके अंतरगत क्या होता है, कि कुछ निजी जो एंजी ओस होते हैं, जने हमारी भाशा में आईये बोलते हैं, प्रोजेक्ट इंप्लिमेंटेशन एजेंसी, जो नीती आयोग में रेजिस्टर होती है, और वे संस्थाएं जो है भारत सरकार उन संस्थाओं को एक प्रोजेक्ट के रूप में देते हैं, तो वो महिलाओं के सम्हू बनाते हैं, गुरूप बनाते हैं 25 25 महिलाओं के और उनमें लीडर्शिप क्वालिटी डेवलपमेंट के लिए उनको ट्रेनिंग दी जाती है, ट्रेनिंग के जो मॉड्यूल होते हैं, उसमें उनमें सिक्षा के छेतर में वो क्या कर सकती हैं, उनके क्या क्या अधिकार हैं, स्वास्त के लिए क्या क्या कि योजना है उनकी सुरक्षा के दर्ष्टी कौन से कौन-कौन सी योजना है यह सारी योजना महिलाबाल विकास की कौन सी योजना है अन्नी विभागों के माध्यम से महिलाओं के लिए क्या-क्या योजना है उन सारी विभागों की योजनाओं के बारे में महिलाओं को ट्रे इस प्रकार से महिलाओं में नेतरतु चंता विकास के प्रोग्राम सरकार चलाती है और बहुत सारी योजनाओं अन्य हैं जनी योजनाओं का लाब महिलाएं ले सकती है और उनके माध्यम से वो आत्म दरभर हो सकती है जी सर और महिलाओं को तो आत्म दरभर होना ही चाहिए सर और योजनाओं का यूज करके आई तिंक महिला आगी भी बढ़ रही है बिल्कुल बहुत इसका लाब मिल रहा है बस सही बिल्कुल आज सर अब मेरा नेक्स क्वेशन है यूद के लिए भी मान ले या आजकल तो सबसे बड़ी समस्या जो आपने कही वो यह होती है प्रशन क्यों नहीं प्रशन क्यों तो वो होता है अती महत्वा कांग्षा जी सर ठीक है ना अती महत्वा कांग्षा में व्यक्ति क्या होता है कि अपने जो उसने सोच लिया मुझे ये करना है तो उसमें महा तक ठीक है हम अपने अंतरनी छमताओं को पहचानना चाहिए सबसे पहले तो यदि व्यक्ति ने स्वयम की छमताओं को पहचान लिया और अपना लक्ष नरधायत कर लिया तो सही दिशा में बढ़ेगा लेकिन यदि उसने स्वयम का मुल्यांका नहीं किया और गलत दिशा में बढ़ता है तो ऐसी हिस्तिती में क्या होता है वो लक्ष को प्राप्त नहीं कर पाता और जब लक्ष को प्राप्त नहीं कर पाता तो उसमें हताशा होती है निराशा का भाव जागरत हो जाता है चिर्चिड़ा पना जाता है ना उसके लिए सबसे बड़ी मुमिका यह होती है कि हमारे पर उसे सही दिशा प्रदान कर दे और यदि वो सही दिशा में चलेगा मान लीजिए एक बच्चा है और उसकी रूची पढ़ाई में नहीं है लेकिन हमें लगता है कि ये खेल गती वीडियो में बहुत अच्छा है तो किस इवेंट में किस स्पोर्ट में वो बहुत अच्छ अच्छा डाफ्टर बन जाए लेकिन वो तो इंजिनियर बनना चाहता है और हमने क्या किया उसको अनावश्यक रूप से बाइलजी दिला दिया हम कह रहे हैं नीट की तैयारी करो और वो करना चाहता है कि उसका तो ग्यान मनिश जो है इंजिनिनिंग फिल्ड में तो हमें पहचानना पड़ेगा कि बच्चा किस दिशा में जा रहा है तो अगर माता पिता की भूमी का यहां से शिरू हो जाती है कि बच्चे क्यों को पहचानते हो उसे उस दिशा में बढ़ाएं और बच्चे को सोयम को भी इस बात को ताई करना पड़ेगा कि मुझे क्या करना है मतलब अगर बच्चे छोटे हैं तो बच्पन सही जो पैरेंट से उने भी अपनी बात है देखना होगा कि उसकी छमताएं क्या है कि इस दिशा में बढ़ रहा है उसी दिशा में सही गाइडेंस मिलेगा तो बच्चा अच्छा करेगा है ना वातावरन अगर उसका सकारात्मक हैं अधरवाइस किया होगा फ्रस्ट्रेशन आता है बच्चा जो है ऐसी इस्तिति में तनाव में रहता है और तनाव रहने के कारण चर्चड़ा हो जाता है तो यह सब चीजे और सेल्फ कॉंफिडेंस महीं से आएगा कि यदि वह सही दिशा में होगा उसको दिखिए अप बलं महरो आंधरो क्यों क्यों कि उसे मोटिवेशन नहीं मिलता उसको जो है प्रोट्साहा नहीं मिल पा रहा तो ऐसे में क्या होगा बच्चे ने कुछ अच्छा किया ना तो हमें उसे मोटिवेट करना होगा शाबासी देनी होगी प्रोट्साहित करना पड़ेगा यदि हम बार-बार हर चीज में उसको जड़केंगे, डाटेंगे, फटकारेंगे, ये मत करो, ये मत करो, तो उसमें नकरात्मक पाओ प्रेदा होगा, और उसका परणाम ये निकल के आएगा बच्चे में कोई, तनाव होगा, फ्रेस्टेशन होगा, चलचेशा पनाएगा, और फेर फ कि हार शो में आपने कुछ लाइंस बोली है कर शो में आपने कुछ बीच बीच में कुछ पूट की है सब करने के लिए खि़कुक करने के लिए आप अपने जीवन में लख्श नर्धारित करें उस लक्ष को कराफं करने के लिए देहनिश्ठोंगे चलते रहें आप बट्वति पहुन जाएंगे गवोध बहुत शुत जाएंगे बहुत बट्वति shaping आप अमीं करना है और आप पर इंटार है तो अपने एंटार है तो इन्टार अपर से के लिए प्रैक्टियू टेंशु आपके पट्रैक्टियु एंट त्यूह थे जरार यह अपू कुछना हो कि हमारा फ्रॉच के बाइटी अगा की ज़े जिए तो आप मेल आइडी का फोट करेंगे आपकी questions का answer देंगे आप email id को note कर सकते हैं जो भी questions रहे हैं आप इस पे mail कर दें एंड सर अब वे लास्क में आपको thank you बलना चाहूंगी आपने सारे questions का इतने अच्छे से दिया है sir, career options हो, entrance exams हो, scholarship की करी schemes आपने बताई जो मैंने भी note कर देंगे sir, employment के लिए पर चाहूंगी आपकी बच्चे से दिपने के लिए यूँद का रे इसके लिए आपने स्कीन स्कीन स्पटाई है जो एक यूप आपने स्कीन स्कीन स्वाश कर देंगे स्पटाए का formation की बलतारा मैंने स्पटे है नहीं इसका पर रगार्शं के देंगे, टिए अच्छे video and want such type of videos again on different topics then don't forget to subscribe the channel and like this video thank you so much okay